सो फ्रेंट्स क्या आप भी लूज बेली से या लटकते पेट से परेशान हैं स्ट्रेच मार्क से परेशान हैं तो इस वीडियो को इंट तक देखिए आपको इससे फायदा मिलने वाला है और आपकी ये प्रॉब्लम सॉल हो सकते हैं सिर्फ पंदरे दिनों में अब भी लूज आप लोग बार बार रिक्विस्ट करें हो कि एक वीडियो देने के लिए स्ट्रेच मार्क से उपर पेट में जो स्ट्रेच मार्क से या हमारे पेट की स्किन बहुत लटक जाती है सम्टाइम्स थासकर प्रेगनेंसी के बाद ऐसा होता है बहुत जादा या फि जो है स्ट्रेच मार्क सांगल कर गया समटाइम्स बेलीने आते हैं हमारे हातों में या ब्रि即्ट में काफी जगे पर स्ट्रेच मार्क से लिए आज में आपको बहुत ऑच्छा एक रिमेड जार करमगे जो की आप 20 दिन इस्तमाल करेंगे 15 सब 20 दिन में आपको बहुत अच एक्सरच मांग ब्हुत और परिदयниंआ के बाद जो एक सबसे जाधा है इसके एलावा बौडी फैट बहुत जए हुआदा है तो उस ताइम भी स्ट्रेच मांग आ जाते हैं जो दूर कि पूर आपके स्ट्रेच Mr. कहीं कहाँ कि आपको कारणा करने के लिए अपको कुछ खाना भी होगा इसके आपकरta कि फूड थे अपका कर्ना कि बेली फैट के भाई पिट कहीं कहा दूर कि नेद म Dingen यह यहां दूर चाहरकोज कोकह दूर हो only और इसके अवज़े पार वर यह तो बहुत आसानी से बहुत जल्दी रिकवर कर जाएगा आपकी जो स्कीन है वो एकदम स्मूध हो जाएगी अगर उस एक्सराइस को करें और शाती साथ आप एक रिमेडी में आप लोगो को शियर करोंगी उसे अगर आप अपलाई करोंगे तो आप देखोगे कि आपकी स्की जो है बहुत स्मूध हो गई है और बहुत पहले जैसे स्कीन आपकी हो गई है तो चलो सबसे पहले मैं आपको बताती हूं कि खाना क्या है तो फ्रेंट्स स्ट्रेच मार्क्स को दूर करने के लिए हमाएं विटामिन ए वाली चीज़ें बहुत ज्यादा मात्रा में खानी हो जिन लोगों भी बहुत ज्यादा स्ट्रेच मार्क्स हो गई है जिनकी बिली की स्कीन लटक गई है जुडियां हो गई है बहुत स्ट्रेच मार्क्स हो गई है आपके ब्रस में स्ट्रेच मार्क्स हो गई है तो इसे दूट करने के लिए आपको जो है विटामिन ए वाले विटमीन ए रिच थी इच भूओई विटमेन ए रीच फूड़ी भीन, आसमय गाले सेटाइट में विटमीन बाद जिया स्कुंड़ू कोया मैं ह Munka को बाद कृटाता है § KENんな knapp सिर्फ इतिक अआने में विटमीन आरी को समर्नाट मैं को घुशें अपने हर दिन के खाने में इस्तेमाल कीजिए जरूर से जरूर दूद लीजिए दही लीजिए इसके अलावा पाला ग्रीन वेजिटेबिल्स बेल पेपर लीजिए बहुत ज्यादा मात्र में विटमिन A पाया जाता है तो आप बेल पेपर यूज़ कर सकते हो तो इस तरह के आपको लेने होंगे तो यह होगाई डाइट की बाते हैं अब मैं आपको बता दू एक्सराइज बेली के फैर बेली में जो स्ट्रेच होता है उसके लिए बहुत अच्छा एक्सराइज है इसे अगर आप करोगे तो आप देखोगे कि आपको ताफी अच्छा रिजर्ट मि स्ट्रेचिंग करनी है इससे क्या होगा आपकी स्किन जो स्ट्रेच होगी और जो आपकी स्किन में जो स्ट्रेच मार्क्स आ गया है वो रिकवर होने में मदद मिलेगी आपको आती है रिमेडि आपको एक चीज जो मैं अभी बता दूंगे आपको इसको आपके स्किन में ल बाद पता प्रस््वर कन्या है, गाट ऑग दो खाला अपन हमुद्ध लोगे किसे लिए नहीं, अगो एफ्ची लिए न है पन स्ट्रेश मार्कें के लोगेबगा है अपने लिए कंगा झाहे हैं वहल्त योप करें के लिए लिए रोगढा मुद्ध है इसके बाद इसमें मिलाना है कैस्टर ओयल, कैस्टर ओयल एक ऐसा ओयल है, आप देखोगी जितने भी कॉस्मेटिक्स वगेरा होते उसमें भी कैस्टर ओयल मिक्स किया जाता है, कैस्टर ओयल के बिना कॉस्मेटिक्स परना मुश्किल है, कैस्टर ओयल हमारी स्किन के लिए बह पादम का तेल भी हमारे स्कीन को रीपेयर करने में बहुत मदद करता है आप कोस्मेटिक पेल बादम का तेल अ का प्रिव्स dar आलेक चीजी हो आपकी शेद्थिंगु चाही पाया चाहए ह के सस्वरा और सब्मद्द्दляется का जाता है तरह लगातार हर राद जहां भी आपको stretch marks है बहाँ अच्छे से आपको इसको मसाज करना है इस तरह से मसाज कीजिए जिससे कि यह पुरी स्किन के अंदर आपकी चली जाए तो इस तरह से आप कम से कम 2-3 मिल आप अच्छे से skin में मसाज कीजिए और मसाज करने के बाद बस आ करना है और कुछ नहीं करना है आप देखेंगे धीरे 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 आपके stretch marks रिमूब होना शुरू हो गया है रीकवर होगी आपके skin रिकवर होना शुरू हो जाएगी तो आप इसे लगातार जब करते होगे तो आपको और बिल्कुल 100% इसका result देखने को अगर आपको अच्छा result मिले तो जरूर आपके मुझे कमेंट कीजिए और वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक जरूर दीजिएगा और चैनल सब्स्क्राइब करके रखिएगा आगे भी आप लोग के साथ इसी तरह के helpful वीडियोस में शेयर करके रहूंगे